अरुणा सीतेश जी एक जानी मानी कथाकार, शिक्षाविद और एक सुगृहिणी थीं। आज सुनिए उनकी लिखी हुई कहानी कल्लू का कल्लू। विंदेश्वर बाबू खुद चलकर डंगर टोले में आए थे। पुराना वक्त रहा होता तो इसी दरियादिली पर लोग उनके पांवों तले बिछ जाते और उनकी पुतली फिरने से पहले अपना हाड़ मांस हथेली पर लेकर उनके आगे कर देते। पर ये ठहरा कलजुग, और कलजुग जो ना कराए सो थोड़ा। बालू और परकासी अलग से शायद मान भी गए होते, पर ये जो राम लखन है ना, चार अक्षर क्या पढ़ गया, अपने को तीस मार खा समझने लगा है। दो टूक जवाब दे दिया, पूरी मजूरी लिए बिना तो काम करेंगे नहीं मालिक। मन तो हुआ दो चार हाथ खींच कर रसीद करें, ले साले ले पूरी मजूरी, बहुत जबान लड़ाना सीख गया है। पर यही करना था तब तो तेजा ही काफ़ी रहता। लड़का कह भी रहा था, तुम उन कमीनों के मुंह लगकर क्या करोगे बापू, मैं जाता हूँ, एक एक को छठी का दूध याद न दिला दिया तो मेरा नाम भी तेज नारायण नहीं। उन्होंने ही रोक दिया। जवानी का गर्म जोश उबल पड़ा तो वे जानते हैं दो चार जाने लेकर ही थमेगा, आखिर राजपूती खून है। तेजा वक्त की धार नहीं पहचान रहा, वे पहचानते हैं। एक तो जमाना ही बदल गया है, ऊपर से घुमड़ घुमड़ कर आते बेमौसमी बादल, कब तक बिना पर से लौटते रहेंगे। समय रहते धान की कटाई नहीं हुई तो सारी मेहनत बेकार। रेडियो वाले अलग तूफान तूफान चिल्ला रहे हैं। मुसीबत के मारे विंदेश्वर सिंह पैदल चलकर यहाँ तक आए। न चिलचिलाती धूप की परवाह की, न माथे पर चुचुहाते पसीने की, पर अड़ियल टट्टुओं की एक ही रट, रेट के हिसाब से मजूरी लेंगे मालिक। हाँ भाई ज़रूर ले लेना, कोई पहली बार तो चल नहीं रहे हो। सो तो ठीक है मालिक, एक बात तय हो जाए तो चलें, मजूरी नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या, मजूरी करने के लिए तो बैठे ही हैं। जैसी तुम्हारी मर्जी, हमने तो अपनी तरफ से कभी तेजा और तुम सब में फ़र्क माना नहीं, जिसमें तुम्हारी खुशी हो वही ठीक है। स्वर को मुलायम बनाए रखना विंदेश्वर सिंह के लिए मुश्किल हो गया था। दिहाड़ी का तीन किलो अनाज होगा मालिक। इतना? एकदम से दुगना? विंदेश्वर सिंह वैसे अच्छी तरह जानते थे कि यही सरकार ने निर्धारित किया है। क्या करें मालिक, बच्चों का पेट जो पालना ठहरा। ठीक है ठीक है, अब तो चलो। राम लखन के इशारे पर बालू और परकासी भी उठ खड़े हुए। दिन भर धान को काट काट कर ढेर लगाते रहे। विंदेश्वर सिंह हुक्का गुड़गुड़ाते हुए गंभीर सोच में डूबे थे। मुसीबतों से डरने वाले वे नहीं, कितनी ही मुश्किलों का सामना उन्होंने हंसते हंसते किया था, पर आज जैसी परेशानी में वो पहले कभी नहीं फंसे।
लगभग चार महीने पुरानी बात है। एक छोटा सा गांव, नाम राजपुर, परगना सुहानाबाद। गांव के दक्षिण में मुट्ठी भर हरिजन मजदूरों की एक छोटी सी बस्ती, डंगर टोला। कच्चे घर, झींगला चारपाइयाँ, टूटे फूटे बर्तन, पैबंद लगे चीथड़े, गीली लकड़ियों में आंखें फोड़ती औरतें, रोते भिनकते बच्चे, कीचड़। नहीं, बस नहीं। एक राम लखन भी था, दसवीं पास, मजदूर किसान संग्राम समिति का सक्रिय सदस्य। अजीब सिर फिरा, न बीबी की फिक्र न चार बरस के बच्चे की। जाने कहाँ से पढ़ाया कि एक और एक ग्यारह होते हैं। फिर क्या था, पसर गया कि जब तक भाई लोग एकजुट होकर काम करने की सौगंध नहीं लेंगे, अन्न जल को हाथ नहीं लगाएगा। बात हंसी मजाक में आई गई हो गई, पर सुबह से रात हुई, रात से सुबह, फिर सुबह से रात, पर मजाल है जो पानी की बूंद भी बंदे के हलक से नीचे उतरी हो। अब तो लोग भाई घबराए, ये क्या पागलपन है, ऐसा भी कोई करता है? समझाया बुझाया, बाप महतारी का वास्ता दिया, बीबी बच्चे की याद दिलाई, गुड़ घुले पानी का गिलास लिए बहन कह कह कर हार गई, मान जा भैया मान जा, पर वो तो बहरा बना बैठा रहा। लौंडा तो जान दे पे उतारू है, क्या किया जावे। रात के साथ साथ मंत्रणा गहराती गई। तू चाहे क्या है? आखिर एक सयाने को पूछने के लिए भेजा गया। सरकारी रेट से कम पर मजदूरी बंद। होंठ खुले और पहली शर्त सुनाकर फिर बंद हो गए। काम न मिला तो भूखों ना मर जावेंगे, सबके मनों में पहली आशंका। अभी कौन सा जी रहे हैं काका, मर जावेंगे तो छूट जावेंगे, पर कोई दगा नहीं करेगा। जीवेंगे तो साथ साथ, मरेंगे तो साथ साथ। होठों से पटापट दूसरी शर्त उगल दी। और जो मालिक लोग काम पर बुलावें, एक और आशंका। पूरा पैसा देवेंगे तो जावेंगे, नहीं तो भगवान बुलाए तब भी नहीं। बोलो मंजूर है? तीसरी शर्त। फिर मंत्रणा चली, बड़ी देर तक चलती रही। एक दीवाने की जान बचाने के लिए टोले के सब लोगों को सिर पर कफन बांधने को तैयार होना पड़ा। होना ही था। सूरज की नन्ही नन्ही किरणें गांव के दूसरे छोर पर बनी हवेलियों को जगाने पहुंची तो ये खबर भी सुना आई। साले निंदासी आंखें मुदमुदाई। पेट में पड़ी रोटियां कुलबुला रही हैं। इतनी जल्दी भूल गए वे दिन जब बस्ती भर का मैला सिर पर ढोते फिरते थे। नींद से बोझिल आंखें थीं जो खुलने से इनकार कर रही थीं, और अंधेरे का डर था जो उन्हें आंखें मूंदने नहीं दे रहा था। अंधेरे भविष्य का डर। कैसी आग लगी है जमाने को। जो पहले आंख झुकाकर सामने आने से भी डरते थे, अब गर्दन ताने आंखों ही आंखों खा जाने को तैयार दिखते हैं। हे भगवान, रसातल को जा रही दुनिया को बचाने का क्या कोई रास्ता नहीं?
विंदेश्वरी सिंह दो बार विलायत हो आए थे। नए जमाने की नई रोशनी पहचानते थे, दिल के नेक थे, सो ये भी महसूस करते कि आठ दस घंटे की कड़ी मेहनत के बदले तीन किलो अनाज वाजिब ही था। किलो डेढ़ किलो में क्या तो खा लो, क्या बिछा लो। इन लोगों की हेकड़ी जरूर उन्हें नागवार गुजरी थी। हर काम को करने का एक कायदा होता है। इसी बात को मुलायमियत से इस तरह भी तो कह सकते थे, मालिक किलो दो किलो अनाज में गुजारा नहीं होता, आप माई बाप हैं, जो ठीक समझें दे दें। फिर भी वे बढ़ाकर ना देते तो बात थी। आज तक इनके सुख दुख में काम आए ही हैं। तेजा की शादी में बिरादरी का खाना किया तो इन सबको बुलाया था कि नहीं? बल्कि तेजा की माँ की मर्जी और किसी दिन अलग से आटा दाल दे देने की थी, पर वे नहीं माने। सुहागी की बेटी के ब्याह में तेजा की दुल्हन का नया का नया जोड़ा उन्होंने भिजवा दिया था। साल भर पुराना था तो क्या, पहना तो मुश्किल से चार छः बार होगा, शायद इतना भी नहीं। हरकू की जवान बहू की लाश तालाब में तैरती मिली थी, तब उन्होंने पुलिस को कह सुनकर मामला रफा दफा करवाया था। पर आजकल के लौंडे बड़ों से सीधी नज़रें मिलाकर बोलने में ही अपनी शान समझते हैं। खैर, वो जानते हैं कौन इनको सिर चढ़ा रहा है। मौका आने दो, सब सालों का दिमाग दुरुस्त कर देंगे। पर तब तक तो रेट के हिसाब से मजूरी देनी ही होगी। चलो कोई बात नहीं, कौन उनके गोदामों में कमी आ जाएगी। पर मुसीबत एक और भी थी। पड़ोस के नानपुरा के जमींदार भाइयों ने बाकायदा मीटिंग करके तय किया था कि किसी भी हालत में मजदूरी बढ़ाई नहीं जाएगी। पर सरकारी रेट, एक आपत्ति उठी, सरकारी रेट सरकार देगी, हम नहीं। इतना ही नहीं, राजपुर में भी एक हरकारे को भेजकर कहला दिया गया कि कुछ एक सिरफिरे लौंडों की गड़बड़ पर मजूरी बढ़ाने की ज़रूरत नहीं। वे एक हैं तो हम भी एक हैं। और सचमुच कुछ दिन के लिए तो सबने एक दूसरे की जड़ें काटना बंद कर दिया। पुश्तैनी मुर्दे अरसे बाद शांति से अपनी अपनी कब्र में सोए। भाईचारे का अद्भुत साम्राज्य। पर विंदेश्वर सिंह मजदूरों के आगे झुक गए थे। उनकी बगावत की खबर आग की सी तेजी से फैली। ऐसे ही एक विभीषण के कारण लंका ढही थी। पर कलजुगी रावण धोखा खाने वाले नहीं। तुरंत गुपचुप मंत्रणा हुई। विंदेश्वर सिंह को कहलाया गया कि रेट बिगाड़ा तो उनसे बुरा कोई ना होगा। हमारी तैयार फसल का क्या होगा? तीन किलो देने का शौक तो हमें है नहीं, कम पर आदमी नहीं मिल रहे हैं तो मजबूरन ही देना पड़ रहा है।
इस समस्या का हल भी बतला दिया गया। भैरव ठाकुर की कटाई मशीन उन्हें किराए पर मिल जाएगी। खर्चा कुल मिलाकर किराए के मजदूरों से शायद कुछ कम ही पड़ेगा। चार पैसे ज़्यादा भी लग जाएं तो रेट नहीं बिगड़ेगा। सवाल इस समय बुवाई या कटाई का नहीं था, सवाल सिद्धांत का था। एक बार झुक गए तो ये साले तो गर्दन पर ही सवार हो जाएंगे। पड़ा रहने दो खेतों को पड़ती, एक साल खेती नहीं होगी ना सही, गोदाम और किस दिन के लिए भरे जाते हैं, पर इन सालों को दिन में तारे ना दिखा दिए तो लानत है हम सब पर, हमारे राजपूती खून पर। सवाल मान मर्यादा का भी था। हमारे ही टुकड़ों पर पलने वाले हमें ही आंख दिखाएंगे। जिस थाली में खाना उसी में छेद करना। चार जमात क्या पड़ गए, आसमान में ही उड़ने लगे। पानी में रहकर मगर से बैर, इतना गुमान आखिर किस बूते पर? ठाकुरों से टक्कर। सरकारी रेट की दुहाई तो देते हैं, पर सरकार क्या है ये भी मालूम है? अब हो जाएगा मालूम। विंदेश्वर सिंह करें तो क्या करें? दिन भर धान कटता रहा। काम निपटाकर तीनों चलने लगे तो वही डेढ़ किलो अनाज उन्हें पकड़ा दिया गया। ये क्या? राम लखन भड़क उठा। लेना है तो लो, नहीं तो रास्ता नापो। हराम का मांग रहे हैं क्या? दिन भर खून पसीना एक किया है, ठाकुर को बुलाओ, जो मजूरी तय हुई है वही लेके जाएंगे। ठाकुर को मिलाने के बहाने तीनों को ले जाकर एक कोठरी में बंद कर दिया गया। राम लखन का बाप घीसू सुनते ही भागा, पीछे पीछे भागे सब। नानपुरा के राजपूत भी बंदूक लेकर राजपुर पहुंच गए। मुसीबत में पड़े एक भाई का साथ देने का सवाल था। सबके दिलों में एक ही अरमान मचल रहा था कि किसी तरह जल्दी से जल्दी इन हरिजनों को ऐसा सबक सिखाया जाए जो उन्हें इस जन्म में तो कम से कम जरूर याद रहे। दूर से भीड़ आते देखा तो आओ देखा ना ताओ, दाग दी गोली, धाएं धाएं। घीसू की किस्मत बच गया। भागा उल्टे पांव पांच कोस दूर संग्राम समिति के दफ्तर, बाकी वहीं रुक गए। बंदूक वाले राजपूत छत पर चढ़ गए। उस कोठरी की छत पर जहां मुसीबत की तीनों जड़ें कैद थीं। बाहर जमा भीड़ न बंदूकें देखकर डरी न धाएं धाएं सुनकर। अब क्या करें? उन्होंने रोशनदान में नलियां लगा दी। आगे बढ़े तो भून कर रख देंगे तुम्हारे तीनों साथियों को। मजदूर किसान संग्राम समिति की शाखाएं गांव-गांव में फैली थीं। जैसे जैसे खबर मिलती मजदूरों के जत्थे राजपुर की तरफ मुड़ लेते। निहत्थों पर गोली की धमकी, गांधी के देश में राम राम। रास्ते में जो जिसको मिला उठा लिया। रोड़ा, कंकड़, पत्थर, ईंट, खपच्ची, बांस, इनसे क्या कर पाएंगे ये सोचने का समय नहीं था, सामर्थ्य भी नहीं। पीठ पर रेत लेकर समुद्र को पाटने की कोशिश में लगी गिलहरी सोच विचार में लग जाती तो सीता को शायद रावण की नगरी में ही सारा जीवन बिताना पड़ता।
सब तरफ से उमड़ी पड़ रही भीड़ को देखा तो छत पर चढ़े वीरों के हाथों के तोते उड़ गए। बंदूकें अपने आप जमीन पर आ लगी। इंसान के हठीले मनोबल के आगे ताकत हमेशा झुकी है, देर सबेर। कुछ ही देर पहले तीन निरीह लोगों को मृत्युदंड सुनाने वाले शेर बहादुर नानपुरा भागकर अपनी अपनी मान में जा छुपे। पर दो जमींदारों की भीड़ ने धर दबोचा, जो जिसके पास था दे मारा। जानलेवा बंदूकें तो उनके पास थी नहीं। कंकड़ पत्थर की मार से मांस यहाँ वहाँ से फटा, दस पांच कतरे खून के बहे। रात गए गांव में पुलिस भी आ गई। अब रात भगवान ने बनाई है आराम करने के लिए। उबड़ खाबड़ रास्तों पर जीप का सफ़र जोर जोर दर्द कर रहा था। तय हुआ कि जो भी करना है अब तो सुबह ही होगा। अगले दिन काफ़ी गिरफ्तारियां हुई। चार ठाकुर लोग पकड़े गए, पंद्रह हरिजन। कानून को अपने हाथ में लेने का हक किसी को नहीं बनता। तीनों कैदी आज़ाद किए गए तो भीड़ ने उन्हें कंधों पर बिठाकर गांव भर में जुलूस निकाला। राम लखन जिंदाबाद, परकासी जिंदाबाद, बालू जिंदाबाद, संग्राम समिति जिंदाबाद। रामलीला मैदान में इकट्ठी हुई भीड़ को दरोगा जी ने बताया कि गरीब हरिजनों पर सदियों से हो रहे अत्याचार को सरकार अब किसी भी हालत में एक दिन भी बर्दाश्त नहीं करेगी। स्वतंत्र भारत में सब एक हैं, सब बराबर हैं, लेकिन मुट्ठी भर लोग देश में अभी भी ऐसे हैं जो विदेशी ताकतों के बहकावे में आकर अपने स्वार्थ के लिए छोटे बड़े ऊंच नीच का भेदभाव बनाए रखना चाहते हैं। सरकार ऐसे लोगों का सफाया करने के लिए जल्दी से कड़ा कानून बनाने वाली है। फिलहाल राजपुर में ही एक पुलिस चौकी तथा एक खंड विकास केंद्र खोलने का फैसला किया गया है, जिससे हरिजन भाइयों की परेशानियों का तुरंत निपटारा किया जा सके। तालियों की गड़गड़ाहट के साथ प्रधानमंत्री जिंदाबाद, मुख्यमंत्री जिंदाबाद, दरोगा जी जिंदाबाद के नारे बड़ी देर तक हवा में तैरते रहे। खंड विकास अधिकारी कल्याण बाबू कर्मठ भी थे, जोशीले भी। अगले ही दिन गांव वालों को कार्यालय में आकर अपनी अपनी मुश्किलें सुनाने के लिए आमंत्रित करना शुरू कर दिया। अब गांव वाले ठहरे मेहनत मजदूरी करने वाले, काम पर जाएं या बाबू साहब के आगे अपना दुखड़ा रोवें। तिस पर ठहरे ठेठ अनपढ़ गंवार कि पूरी रामायण सुनाए बिना ये भी ना बता पाएं कि राम जी कौन थे और सीता मैया उनकी क्या लगती थीं। सयाने सिर फिर जुड़े। तय हुआ कि राम लखन को ही बाबू साहब से बातचीत करने की जिम्मेदारी सौंपी जाए, उससे ज़्यादा अच्छी तरह कौन उनकी बात कह पाएगा। राम लखन तो पैदा ही जैसे अपने लोगों के दुख दर्द बांटने को हुआ हो। बाबू साहब तक गरीबों की कहानी ही नहीं पहुंचाई, संग्राम समिति का एक दफ्तर भी अपने गांव में खुलवा लिया। फिर रात दिन एक करके दफ्तर की इमारत बनने लगी। दुमंजिली इमारत, नीचे दफ्तर, ऊपर राम लखन के रहने का इंतज़ाम। रात दिन तो भागदौड़ करनी पड़ती है, कभी किसी के लिए कभी किसी के लिए। डंगर टोले से तो आने जाने में ही आधा दिन बर्बाद हो जाता है।
संग्राम समिति का पक्का इंतजाम अपने यहाँ से हो गया तो गांव के दुख दलिद्दर हमेशा के लिए कटे ही समझो। सामने से आकर टक्कर लेने का दम ठाकुरों में भी नहीं होगा। अभी तो खैर पिछली मारी काफ़ी दिन याद रहेगी। काम की तो हद नहीं थी। कहाँ से शुरू करें यही तय करना आसान था क्या? अकेला राम लखन क्या क्या करे? बाबू और प्रकाशी सेक्रेटरी बनाए गए। ये तो निश्चित था कि सरकारी रेट से कम पर हाँ काम नहीं होगा, पर अगर कोई जोर जबरदस्ती करने लगे, धोखा फरेब करने लगे तो विंदेश्वर ठाकुर की तरह, तब तो फिर वही मुसीबतें, वही गोली कारतूस। उस बार तो कहो टोले वालों को बखत रहते भनक पड़ गई और वे हवेली की तरफ दौड़ लिए, नहीं तो उस दिन क्या इन तीनों की मिट्टी भी हाथ आनी थी। जिंदगी भर रोते कलपते रह जाते और ये भी पता ना चलता कि औलाद मरों में है कि जिंदों में। बाबू साहब को सुझाया कि समिति की मार्फत ही लोग काम पर जाएं, जिसको काम करना हो वो समिति से कहे, इससे पता रहेगा कि कौन किस दिन किसके खेत पर गया। बात पते की थी। एक दो छोटी मोटी मुश्किलें ज़रूर थीं, जैसे इस काम के लिए समिति के दफ्तर में एक रजिस्टर रखना पड़ेगा, जिसमें एक जने को हर सुबह उन सबके नाम चढ़ाने होंगे जो काम पर जाएंगे। सरजू ने खुशी खुशी हामी भर दी कि वो ये काम कर लेगा। छठी जमात पास था, अड़ोस पड़ोस की चिट्ठी पत्री बाँचता ही था। उसकी भलमनसाहत कि वो राजी हो गया, लेकिन जाहिर है वो वहाँ बैठकर नाम दर्ज करेगा तो मजदूरी नहीं कर पाएगा, तो क्या उसके बच्चे भूखों मरेंगे? टोले वालों की भी तो कोई जिम्मेदारी थी। तय हुआ कि मजदूरी में से दस परसेंट सब जने समिति के दफ्तर में जमा कराएंगे। कागज़, रजिस्टर, कलम, दवात का ही कितना खर्च बैठ जाएगा, पर लोग ठहरे अंगूठा छाप, यही ना जाने जोड़ बाकी क्या होता है। परसेंट तो दरकिनार रहा। प्रकाशी और बाबू को ही खजांची का काम भी संभालना पड़ा। आखिर किसी को तो करना ही था। सैकड़ों बरसों की दलदल से निकलना हंसी खेल तो नहीं था, वो भी तब जब किनारे खड़े लोग हाथ बढ़ाकर खींचने की जगह उल्टे वापस धक्का दे देने पर आमादा हूँ। राम लखन मजदूर भाइयों में जोत जलाता घूम रहा था। अंधेरे जहाँ रहने के सदियों से आदी हो गए हों, वहाँ से आसानी से जाएं कैसे? वे घर भी तो अंधेरों को नहीं छोड़ते थे। रोशनी के चकाचौंध में मिचमिचाती आंखों को अपनी ही चीज़ें पहचाननी मुश्किल हो जाती। पर राम लखन डरने वाला जीव नहीं था, हार मानने वाला भी नहीं। महीनों महीनों घर से बाहर रहता, मानो घर की परिभाषा ही बदल गई हो उसके लिए। हर गली में उसे अपने ही बच्चे खेलते दिखते, हर खटिया पर अपने ही भाई बापू विराजते। जहाँ भी जाता भीड़ की भीड़ यूं उमड़ पड़ती जैसे किसी बड़े नेता के दर्शन को जा रही हो। गेंदे के फूल नहीं, पर गदगद मन के आशीष और जुड़ा गई आंखों के विह्वल भावों से लदा फदा राम लखन विदा लेता तो लगता उन्हीं का एक प्यारा बेटा, एक प्यारा भाई उन्हें छोड़कर जा रहा है। उसकी एक एक बात को वे गांठ से बांध लेते, खूब कसकर।
अब मुट्ठी भर सत्तू और पाव डेढ़ पाव खेसरी दाल के बदले वे धनी काश्तकारों के लिए ना तो कुएं से पानी भरेंगे, ना ही द्वार देहरी झाड़ेंगे बुहारेंगे। काम जी तोड़ करेंगे तो मजदूरी भी पूरी लेंगे। आखिर हराम का तो खाते नहीं। प्राणों का जो मोह उन्हें आज तक भद्दी से भद्दी गाली और बुरे से बुरा सलूक भी चुपचाप बर्दाश्त करने पर मजबूर करता रहा, वही मोह राम लखन सरीखे नौजवान बेरहमी से तोड़ रहे थे। ये भी कोई ज़िंदगी है? ढोर डंगर से भी बदतर। मानुष योनि में पैदा हुए हैं, या तो मानुषों की तरह इज्जत आबरू से जिएंगे, नहीं तो मर जाएंगे। धीरे धीरे लगने लगा कि सूरज अपना पक्षपाती रवैया छोड़ रहा है। हवेलियों की तरफ जाते हुए थोड़ा सा उजाला वो खपरेल की झोपड़ियों में भी छोड़ जाता है। सूरज की देखा देखी बयार का भी रुख बदल गया। गालों की चिपकन कुछ कम हुई तो चीथड़ों में झांकते शरीरों को भी लाज लगने लगी। सांझ ढले चूल्हों से निकलता धुआं, बर्तनों की खनखनाहट, सिकती रोटी की गंध, एक और ले लेने की मनोहार, सब कितना भला भला सा लगता। राम लखन भी शाम को टोले की तरफ आता। बातों का सिलसिला चालू होने पर समय का भी ख्याल नहीं रहता। राम लखन की महतारी ने नए घर में जाने से साफ इनकार कर दिया था। हम तो लला यहीं भले। गोबर से लिपी पुती माटी के बिना उसे नींद ही नहीं आती थी। घीसू फिर भला कैसे जाता। शर्मा शर्मी बहू को भी वहां ठहरना पड़ा। वैसे भी राम लखन का क्या ठिकाना। कुछ दिनों में गांव वालों के सिर पर काली घटा फिर मंडराती दिखाई दी। यकायक काम में मंदी आने लगी। कहाँ तो पहले सौ लोग भी कम पड़ते थे, अब मुश्किल से तीस चालीस मजदूरों को काम मिल पाता था। जमींदार ठाकुर खेतों में धड़ाधड़ मोटरें लगवा रहे थे। कई ट्रैक्टर और कटाई मशीनें भी आ गई थीं, जिनसे वे लोग अपना काम तो करते ही करते दूसरों के खेतों में भी किराए पर चला देते। खर्चा एक मुश्त जरूर हुआ पर दोहरा लाभ, काम जल्दी भी होगा और सिर चढ़े लोगों की अकल भी ठिकाने आ जाएगी। कुछ एक ठाकुरों ने खेत यूं ही छोड़ दिए थे। साल दो साल फसल ना हुई तो कौन अकाल पड़ जाएगा, जमीन पड़ी पड़ी उपजाऊ ही होगी, पर धमकियों में आने वाले तो वे हरगिज नहीं। लेकिन इतने पर से ही ठाकुरों के मन की आग ठंडी नहीं हो रही थी। राम लखन अब भी उनके कलेजे में कांटे की तरह गड़ रहा था। मौत का खौफ ही मन से निकल जाए तो इंसान क्या कुछ न कर गुजरे। जोश के सर्वथा नवीन बलबले से समाज का तथाकथित ऊंचा तबका घबरा उठा। आग आज बाहर लगी है, कल उनके घरों में भी लग सकती है। रोटी पकाने वाला ना आया तो वे खाएंगे क्या? धोबी घाट पर ना गया तो पहनेंगे क्या? माई चूल्हा चौका ना करेगी तो बर्तनों का क्या होगा? सबको अपना विनाश सामने नजर आने लगा। बांध एक बार टूटा तो हड़हड़ाती नदी के वेग को कौन रोक सकेगा? बुद्धिमानी इसी में है कि बांध को रोको, नदी को यहाँ वहाँ से काट कर बहाव को रोक दो।
यूं कदम कदम पर बराबरी की बात करना, भोले भाले लोगों को उल्टी सीधी पट्टी पढ़ाना किस लिए? दंगा फसाद भड़काने के लिए ही तो। सरकार ने न्यूनतम मजदूरी निर्धारित की तो क्या इसलिए कि कुछ नेता किस्म के लोग जनता को भड़काएं, अपना उल्लू सीधा करें? सदियों से शासन करते आए लोगों ने कच्ची गोलियां नहीं खेली थीं। शासन किया था तो किसी बूते पर ही। उनकी ढिलाई और नेक मिजाजी का नाजायज़ फ़ायदा उठाकर गली गली में मेढक टनाने लगे, बिल्लियों की देखा देखी चूहे भी गुर्राने लगे। तब तो कुछ करना ही पड़ेगा। कानून अभी अंधा नहीं हुआ है, सब देखता है, समझता है। बेजुबानों को जुबान देना परम पिता परमेश्वर की कार्यवाही में दखलंदाजी है। देनी ही होती है तो वो खुद ही ना दे देता। हम अदने इंसान क्या उससे भी बढ़कर समझदार हो गए? लोगों में न्यूनतम मजदूरी मांगने का साहस जुटाने लगे। क्या भगवान नहीं जानता ठीक क्या है गलत क्या? यही बात थी तो पृथ्वी पर भेजने से पहले चुटकी भर हिम्मत और बुलंदगी इनके कलेजों में वो खुद ही नहीं डाल देता। पर राम लखन को तो कुछ सूझता ही नहीं था, ना भगवान का डर, ना भगवान के भेजे ठेकेदारों का। रात दिन बस एक ही रट, बहुत दिन जी लिए मर मर कर, अब तो फैसला होकर ही रहेगा। फैसला जरूर हुआ। दरवाजे पर दरोगा जी को आया देख घीसू के हाथ से चाय का गिलास गिरते गिरते बचा। उसके पीछे ही कई सिपाही जीप में सफ़ेद कपड़ों में लिपटा एक शव उतार रहे थे। टोले के करीब करीब सब लोग जमा हो गए। आपने क्यों सुबह सुबह तकलीफ की सरकार? हुक्म करते हम खुद ही हाजिर हो जाते। पता चला इलाके के डाकुओं से मुठभेड़ में राम लखन जाता रहा। जंगल में उसकी लाश बरामद हुई है। उस बहादुर ने मरते मरते अपने खाली हाथों से ही दो डाकुओं को जख्मी कर दिया, मगर डाकुओं के पास तो बंदूकें थीं। सरकार ने उसकी बहादुरी पर खुश होकर पाँच सौ रुपया उसके परिवार को देने की तत्काल घोषणा कर दी। दरोगा जी ने कई एक कागज़ों पर घीसू का अंगूठा लगवाया था, जिससे पैसा जल्दी ही मिल सके। डंगर टोले में कोहराम मचा हुआ था। कोई अपने सगे संबंधी की मौत पर इतना न रोया होगा। लोगों के आंसू थमने में ही नहीं आ रहे थे। दरोगा जी सबको हिम्मत बंधाते हुए चले गए। असली हिम्मत बंधाने वाला तो हमेशा के लिए चला ही गया था। पूत हो तो ऐसा। मिट्टी उठाने का इंतज़ाम करते करते भी लोग कह उठे। टोले भर के चूल्हे ठंडे पड़े रहे। भारी मन से लोग उठे। हाथ पर हाथ धरकर बैठेंगे तो उसकी आत्मा को कष्ट ही होगा। वो तो जाते जाते भी बहादुरी दिखा गया।
देखते ही देखते चौक में राम लखन की एक मूर्ति बन गई, जिसको खुद दरोगा जी ने सबके सामने माला पहनाई। घीसू राम का परिवार समझ नहीं पाया कि सबके साथ तालियां बजाए या उमड़ते आंसुओं को बहने दे। बातचीत करने के लिए काफ़ी मसाला लोगों को मिल गया। कहीं लोग राम लखन की हिम्मत की तारीफ करते मिलते तो दो एक ये भी कहते पाए गए कि डाकुओं से मुठभेड़ की तो कहानी बनाई है, असल में पुलिस से मिलकर ठाकुरों ने उसको मरवा दिया। जितने मुंह उतनी बातें, पर बातों से पेट तो नहीं भरता। इधर कई कई दिन तक काम की तलाश में घूमने के बाद भी निराशा हाथ लगती। गरीबी में जन्मे पले शरीर भी कुछ दिन भरपेट खाना पाकर अंधेरों से डरने लगे। धुला पुछा मन दलदल में लौटने के ख्याल मात्र से घबराने लगा। दलदल अब गंधाने भी तो ज़्यादा लगी थी। घीसू हिम्मत करके एक दिन चौकी पर गया। वो वो सरकार, हाथ जोड़कर अटकते अटकते उसने कहा, क्या है? दरोगा जी कुछ ज़रूरी कागज़ देख रहे थे। वो वो लखनवा वाला पैसा सरकार। ओ, तो पैसा मांगने आया है। कुछ भेजे में अकल भी है बुढ़े की कि मामला एकदम साफ है? दरोगा जी बोले, सरकार हुक्म दे तो दो चार डंडा दे दे साले को, सब अकल अपने आप आ जाएगी। पैसा मांगने आए हैं बुढ़ऊ। बाहर चारपाई पर बैठे एक सिपाही ने ताश बांटते हुए पूछा, तेरी उम्र का ख्याल करके छोड़े दे रहे हैं बुढ़े, जा भाग यहाँ से, बेवकूफ़ की औलाद, फिर कभी इधर दिखाई दिया तो देखना। घीसू बिना पीछे देखे एक सांस में भागता चला आया था। एक बहशी सा ठहाका बड़ी देर तक उसे कानों में बजता रहा। डर के मारे उसने किसी से इस बात का जिक्र भी नहीं किया। बस राम लखन की मूर्ति के पास बड़ी देर तक चुपचाप बैठा रहा। देख रहे हो बचवा, आंखें पोंछते हुए वो एक दो बार बुदबुदाया। जवाब देता भी तो कौन। फिर वही अंधेरे, वही निराशा, वही भूख। हल किस मुश्किल का नहीं होता। तय हुआ बारी बारी लोग काम पर जाएंगे, जिससे सबके पेट एक बराबर भरें। मोर्चा छोड़ देने का तो सवाल ही नहीं था। सरजू, प्रकाशी और बालू बारी बारी से लोगों को काम पर भेजने की ड्यूटी देने लगे। पूरी चौकसी करनी पड़ती थी, कौन किस दिन गया किस दिन नहीं। लेखा जोखा रखना आसान था क्या? काम में मंदी दिन ब दिन आती चली जा रही थी। हमेशा की तरह एक शाम मजदूर जब अपना दस परसेंट कटाने के लिए समिति के दफ्तर आए तो सरजू ने करीब करीब आधा झोला ही टोकरियों में उलटवा दिया। कुछ अविश्वास और कुछ नासमझी में मजदूरों की निगाहें ऊपर उठी तो झिड़की भरा जवाब पहले से तैयार था। हमारे बाल बच्चों के पेट नहीं हैं, हम क्या तुम्हारे नौकर लगे हैं जो निर्भर मुफ्त में खिदमतगारी करेंगे? विरोध में जबान खुलती इससे पहले ही दूसरी झिड़की कानों में पड़ी। चलो अपना रास्ता नापो, यूँ टुकुर टुकुर क्या देख रहे हो, काम करने वालों की कमी नहीं है।
प्रकाशी और बालू तक को बात पहुंचाना ज़रूरी था। राम लखन उन्हीं पर तो सारी ज़िम्मेदारी छोड़कर गया था। उनके घर गए तो पता चला आजकल वे दफ्तर में ही रहते सोते हैं। आखिर वहाँ दस तरह के कागज़ पत्तर रखे हैं, उनकी चौकसी करनी पड़ती है। किसी का आजकल क्या भरोसा। दफ्तर के गेट पर चौकीदार ने रोक दिया। अब क्या काम है, दफ्तर बंद हो चुका है। प्रकाशी और बालू से मिलना है, बाहर बुलाओ। लोग उत्तेजित हो रहे थे। ये बखत साहब लोगों की रोटी पानी का है, कल आना, स्टूल पर से उठते हुए चौकीदार ने बताया। साहेब लोग? साहेब तो पहले खंड विकास के कल्याण बाबू ही कहलाते थे, पर वो यहाँ कहाँ? वो तो विकास के दफ्तर में रहते हैं और वैसे भी आजकल छुट्टी लेकर शहर गए हुए हैं। ये दूसरे साहब लोग कौन है भला? कहाँ से आ गए? कब आ गए? प्रकाशी और बालू कहाँ चले गए? लोग इस गुत्थी को सुलझा पाते कि चौकीदार गेट का ताला ठोंक कर पता नहीं कहाँ गायब हो गया था। भूखे पेटों को एकता के सूत्र में पिरोए रखने के लिए एक ही चीज़ चाहिए, खुद का भूखा पेट। ऊंची ऊंची बातें करने वालों के पेट में पड़े अन्न के दाने गज भर दूर से ही भूखी आंख साफ साफ गिन लेती है। कहते हैं भूखा कान अंधेरे में भी सुनकर बता देगा कि बोलने वाले के पेट में कितना पानी है। दूसरी तरफ आदमी को आदमी से अलग करने वाला भूख से बढ़कर कोई हथियार भी नहीं। उजाले की राह दिखाने वाले स्वयं ही रोशनी की चकाचौंध में रास्ता भूल जाएं तो बाकी तो फिर अनपढ़ गंवार ठहरे, दो जून की रोटी की चिंता में ही जिंदगी बसर करने वाले। जिस भूख ने सबको मिलाया था उसी ने सबको तोड़ा भी। अगली सुबह सरजू ने दफ्तर खोला तो मन में आशंका थी कि कल शाम की बात को लेकर लड़ाई झगड़ा ना हो। लोगों की भीड़ और दिन से कुछ अधिक ही थी, कम नहीं। ये सोच ही रहा था कि बात किस प्रकार से शुरू करे कि सतवा हाथ जोड़कर फुसफुसाया, सरजू रे आज हमको भेजो भाई, आधा अनाज शाम को तुम खुशी से रख लेना, किसी को कानों कान खबर भी नहीं होने पावेगी। फुल्लू की बात भी कुछ इस तरह की थी। दो दिन से चूल्हा नहीं जला भाई, आज मेरे नाम की पर्ची जरूर काटना, अनाज जितना मर्जी हो ले लो, बच्चे भूख से तड़फ रहे हैं, कुछ करो भाई। सुग्गन की बिटिया का ब्याह था अगले ही महीने, बारात दरवाजे से लौट गई तो कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रह जाएंगे लाला। रज्जत, मंगतू, हरिया, बिरजू सभी की लगभग यही कहानी थी। रजिस्टर खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बात गलत भी नहीं। मजदूरी का मारा ही मेहनत की कमाई बांटने की बात करेगा और मजदूरी के मारों की सुनने के लिए ही तो ये दफ्तर बना है। प्रकाशी और बालू ऊपर से उतरे, दरवाजे पर खड़े होकर पूछा, सब ठीक ठाक चल रहा है? सरजू के सिर हिलाने से पहले ही वे तेज कदमों से बाहर जा चुके थे। संग्राम समिति की बैठक आए दिन होती रहती। एक पैर पर दोनों बेचारे नाचा करते, कभी इस गांव में तो कभी उस गांव में। क्या करें, ना पहुंच पाए तो लोग बुरा मानेंगे। राम लखन का काम अधूरा भी तो नहीं छोड़ सकते।
ठाकुरों के यहाँ आने जाने का काम ऊपर से और बढ़ गया। मना तो नहीं करते बनता। इतनी आवभगत, इतनी खातिरदारी कि वे दोनों तो बस देखते ही रह जाते हैं। यही हैं वे ठाकुर लोग जो सीधे मुंह बात करना पसंद नहीं करते थे। पिछली दिवाली पर भैरव ठकुराइन और गोकुल ठकुराइन ने ज़बरदस्ती उनकी घरवालियों के लिए साड़ियाँ भेज दी। वे लाख मना करें पर कौन सुनता था। फिर तो यही नियम बन गया, जो ज़्यादा हिस्सा दफ्तर में देने को राजी हो जाते काम पा जाते। पर्ची क्या है, जिसके नाम भी चाहेंगे निकल जाएगी। रोज़ रोज़ की किल्लत खत्म हुई। रजिस्टर में नाम भी तो भरने हैं। हफ्ते दस दिन में जब मौका मिला भर दिए। कोई पुलिस थाना तो है नहीं कि एक एक नाम का मिलान एक एक शक्ल से किया जाएगा और हलफनामा उठाकर पूछा जाएगा कि फला फला दिन वे काम पर गए थे या नहीं। बेकारों के रोजगार देने का भी उपाय आखिर मिल ही गया। इंसान चाहे तो क्या नहीं कर सकता। प्रकाशी बाबू और सरजू ने मिलकर टोले वालों के आगे प्रस्ताव रखा कि समिति के कार्यकर्ताओं के मकान पक्के होने चाहिए। दूर दूर से लोग आते हैं, सारे गांव की नाक कटती है। दफ्तर में ही तो हमेशा सबसे मिलना संभव नहीं होता। काम ठहरा जोखिम भरा। रात बेरात भी तो लोगों का आना जाना बना रहता है। घर आए को लौटा भी तो नहीं सकते। लोग मान गए, मानना ही था। कुछ ही दिन बाद काम शुरू हो गया। खेतों से बचे लोग ईंट गारा उठाने लगे। तसला अगले मजदूर को थमाते हुए कल्लू सोच रहा था कि इस सारी लड़ाई में फ़ायदा क्या हुआ। किलो भर अनाज के लिए तब भी दिन भर खून बहाते थे, आज भी बहाते हैं। पता नहीं किसका भला हुआ। वो तो वहीं का वहीं रहा, वही कल्लू का कल्लू। अभी आप सुन रही थी डॉक्टर अरुणा सीतेश जी की लिखी हुई कहानी कल्लू का कल्लू।